अजी सथ स्रीकाल जी सारण सूपंजाब मेरे थोड़ा बहुत बहुत स्वागत कर देयां ते आज जपां गाल करांगे 1984 देक द्रिश्दी जदो हमले तो बाद एंदरा गांदी श्री दरवार सहाब दे दर्शन करना आई सी सो जिसने ए आउडर दते सी कमांड दती सी ओही ऐस मौके ते आई क्योंके ओहो उस वक्त देश दी परदावन मांतरी सी ते ओहो मौका देखन लए आई सी ते जून वाले दिन परदावन मांतरी एंदरा गांदी श्री हरमंतर सहाब दे दर्शना है ते जदों आई ता उना नाल होर लोक भी दर्शन करना है सी ते ग्यानी करपाल सिंग जी दे अनुसार चार सिंग सहबाना ने श्री दरवार सहब उपर फोजी हमला करवान वाली परदावन मांतरी दा मकमल वाई काट करन दा फैंसला कीता सी पार फिर उनानों कोज़ित कारियाने एस लाद थी कि तुसीं इंदरा गांदीनों फोजी हमले समय हुए ए जलम दी दास्तान खल के सनाओ ते होई तवाही ते बरवादी वखाओ ते एस कार के उनानने इंदरा गांदी दे श्री हरमंदर सहब मत्था ठेके बहार वान समय इन ना कमरे ज्ट भाहिछ तोटोra चैने पर प्रप्धिनिया दुपर के रिगन कोस्त परनें तोब preciso सोने, चड़े, पत्रे, उखडे, ते डिग्गे होई भखाए, सामने सारिया मंजलां दे बूहे, बारियां ते शज़े, टुटे, पज़े दखाए, पहली मंजल दी सुनैरी पाल की रुमाले ते सास्तरा बारे, बेर्वे सह दस्या, ताइंद्रा गांदी ने एक कहा, कि बहा नवाज ते सिख रेफरेंस लेवरेरी नों कमपलेक्स उपर पूरा कबजा करनतो बाज एक जोन नों जान बज के अगला की साड़या गया ते एथे बहुती कीमती रकार ते लेवरेरी चाहत लेखत श्री गुरू ग्रांत साबनिया बीडां ते होड दुरलब खरड़े ते हुकम नामे सी जो हुन क्रोडा रपे विच भी नहीं मिल सकते ते एस एक कामदा महान कीमती बरसा साड़ के स्वा होया ते किसे समय बदेशी गोरियां खेलजीयां पठाना ते मोगला ने पार्थदियां लेवरेरियां साड़ियां सी पर एस साड़ी अपनी जाद देश पार्थदी सरकार दे फौजियां ने थोड़े होकम नार साब कोज साड़ के सादा लई कलंक खट लया देश दी परदान मांतरी नों चंगी तरह महसूस कराया गया तो उस समय ये भी पता लगया कि कुछ गल्ला दे ओर्डर दिते ही नहीं सी ते कुछ गल्ला उस तक पहुंचियां भी नहीं सी ते सिंग साब ने कहा कि थोड़े फोजी पर कर्मा विज बूट पाके नंगे सरफर दे रहे सिगर्टा पींदे रहे पवित्तर स्रोबर दे जाल नाल कपड़े तों दे रहे थोड़ी फोज ने मुगला तों बद जुल्म कीते ने फोड़े कोड सहीर पोटा नहीं पोज दियां ते उन्हा एवी कहा कि जे बदेशी फोज होंदी ता शायद सानू एना दुख ना होंदा असीं एस देश दे बासियां एही साड़ी अपनी फोज है ते सिख कौम ने हमेशा ही देश दी अजादी लई ते पिछों इस नूँ कैम रखन लई महान करवानियां कीतीयां ने पर तुसीं एस बहतर सिख कौम नार तुझे दरजे दे शैरी वाडा सलूग कीता है येडी कौम हमेशा देश पागत ते बफादार रही है उस नार इना माडा सलूग कीता की सारी कौम दे हर दे शलनी होगे ने ते एस सब सुनके इंदर अगंदी कैन लगी अब क्या हो सकता है ता सिंख साब ने कहा की श्री दरवार सहाब कंपलेक्स चों फाज नू तरंत बाहर पेज देओ ता उसने कहा यह तो मुश्कल होगा जर्नायल नहीं मानते ते उसने कहा की मैननु जर्नायला नाल काल करलाण देओ मैनन्ँ दोकू देन होड देओ ते एए एकशन तो बाद सिंख साहब ने फैनसला कीता सी कि श्री दरवार सहब बलों किसे नो भी स्रोपा ना दिता जावे ते एसे करके राष्टर पती ग्यानी जैल सिंग, केंदरी मांतरी श्री बुटा सिंग ते प्रदान मांतरी एंदरा गांदी नों स्रोपा नहीं पाया गया ओर ता किसे नों की पॉणा सी ते चंगी तरा एहसास भी कराया गया ते जदो प्रदान मांतरी ने एस सारा हाल देखया ता उसनों एडर सी की जदो संगता इथे आउनगिया ता एस सारा हाल देखके संगता दे अंदर सरकार लेई बहुत नाफरत पैदा हो सकती है सो एस नो जल्दी तो जल्दी ठीक करवाया जावे सरकार नो एडर सी की हो सकते तार्मिक स्थाना दा एडल दखाऊ दरिश देखके आम संगतां दे तार्मिक जाजबात पढ़क पैनगे ते सारी कौम सरकार तो बागी ना हो जावे ते जिस्तों बाद एस सारी स्थेटी नो संबालन लई सरकार लई मुश्कल हो जावे तो एस करके ओचाउंदी सी की शेती तो शेती थोड़े तो थोड़े समय वेची स्री अकाल तक्त साइब दी मरम्मत कीती जावे ते एक होर खबर ने सरकार नो बहुत ड्राया ओ एस की बहुत सारे लोकां बलों बहरों पत्तरा रही सुझा आधते गए की स्री अकाल तक्त साइब दी अध्ट ही अमार्त नो मरम्मत ना कीता जावे ते नाही प्राणी अमार्त ता आके एस दी था नमी अमार्त दी उसारी कीती जावे सगों एही रूप विच एस नो रिजर्ब करके रखलया जावे सो बहरों लोकां ने पत्तरा रही सजा पेश कीते की बदेशा विच दुझी बड़ी जांग पिछों अंगलेंड ते होर थामा ने बंबारी कार्ण बरवाद होए गर्जियानों जियों दा त्यों ही सबालके रख्या है ता जो आउन बालियां पीडियां ए नकसान बेख सकन ते नेडे तों जोड सकन तुसी शायद कवेंटरी दा गर्जा अपनी एंग लैंड दी जात्रा विच बेख्या होना है तो उना ने प्राणा टेहा होया गर्जा उसे तरह रहन देता ते नमा बखरा उसारया गया ते उना दा कहन दा मतलव एसी कि जो साड़ा ये नुकसान होया है अपमान होया है इस साड़े आउन बाले बच्चे ते बच्चियां बेख सकन ता जो हो एस निंदन जो कारवाई दा अपसोस कार सकन क्योंके आउन वालिया सारिया पीडिया नू दसंदी लोड नहीं क्योंके हो सारी चीज नू असलियत बिच देख सकन भीया ते उना दा कहना सी की नमी अमार्त नू अलग जगाते या इक पास से उसार ले आ जावे सुईते सिंग साब दासदेने की पहला ता एस ने हे पत्तरा रहियां दे सी पर बाद बिच कई काले सजनाने अखवारां बिच भी पेज दे ते इस तो बाद सिरकार ने कहा कि तुसीं शेती तो शेती काट तूं काट समय विच श्री अकाल तक्त सहव दी मरमत या नम नर्वान करो जिनना समा ए सेवा संपूरन नहीं दी उनना समा परवंद लई किसे अनसुखामी कटना नू रोकन लई फौज कंपलेक्स दे अंदर रहेगी क्योंकि उननों पता सी कि जेकर प्राणी अमार्त इथे खडी रही ता ओन अलियां पीडियां विच सादे लई बहुत नफरत पैदा होवेगी ते इस दे नाली थो नों एक हूर दिल दहला देन वड़ी काल दास्देयां सिंग साब दास्देने की यसीं आउधिया कुछ जहिया कार्पूरेशन दियां कूडा टोन वाड़ीयं घड़ियां देखियां जिना विच अनसानी लाशा लकडा वांगला दियां हुन्यां सी ते सानु एवी दस्या गया कि गार्मी कार्ण लाशा बहुत ही खराब होगी याने ते उना विच उ बहुत बदभू आ ते जिस करके कार्पूरेशन दे सफाई कार्णवाले में दूर भी चुक्न तो अनकार कर रहे सी पर फाउज बलों उनानू लाल्च दता गया ते उनानू बीर पिये तो चाली रुपे तक दिहाडी दती गई ओस समय उनानू अपने कोलों श्राब भी पलाई गई ते एस दे जिनाल ही उनानू एवी शुटी दती गई कि लाशादियां कड़ियां सोने दे कड़े मंदरियां ते नागद माया आदी जो भी कीमती बास्तू मिले ओ चुक्न वाले अपने कोल रख साकदेने ते एही कार्ण सी कि जिस्तो बाद बहुत सारे लोकां दे अपने क्रीबी उन नू मिल ही नहीं सके सो एवी उस समय दा एक द्रेश सी जो थोड़े सामने पेश करन दी कोशिश कीती है जो कि सिंग सहब गयानी कृपाल सिंग दी गताब बिचों ले आ गया है सो बेशक ओ अमारत नहीं रखी गई पर फेर भी सैंती साल होन तो बाद भी एस नू आज तक क हारी सांगत नों शिरी गुरू ग्रांस साहब जी दे गोडी लगए पावन सुरूप दे दर्शन करवाएगे ते हो गोडी विये थे रखी गई है ते एस गोडी नाल नब्बे आंग जखमी होया सी सो जदन जून 1984 दा ए हमला होया सी ओधों ए पावन सुरूप शिरी हर्मं में वेचे जरूर जावेगा ते बाकी रही सांतां दी लाइफ दे वीडियो दी गल ओ भी बना मांगे पर उस लई थोड़ा टैम लग सकता है क्योंके उना दी लाइफ दी स्टोरी कोई आम इंसान दी स्टोरी वरगी नहीं सी सो उना दी जीवनी वारे बहुत कुछ गबर क होवेगा तो एस करके समाल लग सकता है तो बाव सारे लोकानों इक तो चले शे तक हमले वारे ता पता सी पर एस वारे नहीं पता सी तो असी आकसर कैंदेर एन्ने आ कि साधे बच्चानों तिहास वारे नहीं पता या फिर उना दी तिहास ते काट पकड़ा है तो एस विच गेनरेशन नूँ समझन ते समझा उनली सानू असानी होवे। सो एस तरह करनाल और वाली पीडी विच हार तरह दे लोका नूँ अतिहास वारे ता पता होवेगा। बेशक उना दा अतिहास विच एंट्रास्ट होवे या ना। सो एथे किसे एक तरम दी गल नहीं। एस तरह क वीडियो बदिया लगी ता लाइक ते कमेंट करके जरूर दसे हो ते नाल दी नाल एए वीडियो नूँ बाद तो बाद शेट जरूर करते हो ता जो एइनफरमेशन जादा तो जादा लोकां तक पाउंसके। ते हार रोज मॉटिवेशन दा डोज लें लिसा नो नेकियो तन वाद।